सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दो सब्सक्राइब लेटेस्ट आइफोन्स का इंजार तो खैर हम सभी को होता है तो यहाँ बैयार ये है मेरे पास में फिलाहल एक नहीं बलकि दो दो लेटेस्ट आपल आइफोन्स आइफोन से 2020 तो आज उस वीडियो को आगे दिखते रही हम से बात करने वाला हूँ इन्ही नए लेटेस्ट आइफोन्स में नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेकनीकल घुरू जी चलिए शुरू करते हैं जो दो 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 ब्रेंट न्यू आइफोंस के दो दो ब्रेंट न्यू बॉक्स जो की है red और black कलर के साथ मैं all the one box लिसाए पहले ख़ता लेकिन मैं कर रहा था इतज़ार अपनेपास में आने का इसी brand न्यू red कलर के आइफोन SE का जहां पर दोस्तों कुछ ऐसा है इसका box और यहां पर है iPhone की branding, Apple का logo, पीछे कुछ और details mentioned है और यहां पर खास बात यह है कि product red जो है उसका दोस्तों एक portion जो है वो जाता है COVID-19 के relief के लिए तो यह एक बहुत अच्छी बात है मैं करता हूँ जल्दी से अपने हाथों से इस plastic wrap को side में, आप किजिए वीडियो को like तो यहां पर दोस्तों जैसी हटाते है lid को, सबसे उपर है यह एक section लिखा है designed by Apple in California, अंदर अगरम दिखते हैं तो यहां पर है दोस्तों यह product red का एक special leaflet, देखिए तो इसके अलावा है काफी छोटा सा cute सा लग रहा है यह iPhone, अगर उसों बात करते हैं इसके अलावा box में नीचे देखते हुए तो यहां पर हमारे पास में है यह काफी छोटा सा, काफी छोटे से power output वाला जहां पर output है, 5W का Apple का यह charger, इसके अलावा है दोस्तों यहां पर यह Apple EarPods और फिर है साथ पर यह USB 2 Lightning Cable, अगर मैं आपको बता हूँ जल्दी से एक वार अन्वाक्स करते हुए ब्लाक वर्जन को, तो यहां पर अगेन दोस्तों जो एक्स्पिरेंस ब्ल्कुल सेम है, और यहां पर है रखा हुआ यह iPhone हमारे पास में ब्लाक कलर में, तो जैसी हटाते हैं दोस्तों प इपिकल एपल स्टाइलिंग में यह एक सिम ट्रे, हालांकि ड्यूल सिम सपोर्टेड है, आप e-seam को यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद में है power lock unlock button, ओबर के दा दोस्तों कुछ भी यहां पर नहीं है, लेफ्ट साइड में हमारे पास में volume open down buttons, और है यहां पर mute switch, आगर में जहां पर हमारे पास में है 12MP का F1.8 aperture के साथ में आने वाला single rear camera, साथ में दोस्तों microphone और dual tone LED flash, बीच में है यह दोस्तों बड़ा सा Apple logo, नीचे है product red की branding, जहां पर दोस्तों के सामने के दरफ लगा है, यह 4.7 inches का retina display जो कि आता है 326 ppi के साथ में जो resolution है, वो है approximately 720p, और screen जो है उसके उपर है दोस्तों बड़ी-बड़ी bezels, उपर की दरफ है हमारे पास में एक 7MP का front facing camera, earpiece के साथ में और नीचे की दरफ है यह दोस्तों touch ID, मतलब पुरानी यादें यहां पर उसको देखते ही एक सकिन में ताजा होगी जहां पर दोस्तों बिलकुल typical आपको Apple style में मि पर देखी बात कि यह दोस्तों चलता है Apple की latest A13 Bionic processor पर तो मतलब जो आपको performance मिलने वाली है उसका कोई comparison नहीं होने वाला है उसको पुराने iPhone से यह performance है बलको latest iPhone 11 series जैसी और इसके अलावा जो battery है वो Apple ने बोला है कि iPhone 8 की जैसी आपको मिलने वाली है similar जहां पर हमको in fact 18Watt क fast charging का support मिलता है और wireless charging का option भी available है in fact जो फोन है यह IP67 certified भी है और बाके दोस्तों आपसे बात करता हूं फिर camera में जाके तो यहां पे आपको धेर सारे options मिल जाते है in fact portrait mode में आपको जो lighting option दोस्तों वो भी मिल जाते हैं जहां पे यह काफी अच्छे से आपके लिए portraits क्लिक करते और iPhone के portraits बहुत अच्छे ही होते हैं तो खेर यह दोस्तों कुछ कहानी इस phone की अगर आप से बात करता हूं unlock करने के लिए touch ID है वो बड़े आराम से बड़ी तेजी से बिना किसी problem की सीधा phone को unlock कर देता है यहां जोस्तों अगर आप से बात करता हूं फिलाल देखो यह red और black दो colors मेरे पास में हैं यह काफी interesting iPhone है और मैं कहूं तो काफी interesting एक budget iPhone है अगर किसी नया iPhone लेना है तो वो iPhone SE को दोस्तों चूश कर सक्क्राइब काल बहुत लोगों को यह design जो है वो पसंद है बहुत लोग जो है वो आज भी market में iPhone 6, iPhone 6S, iPhone 7, iPhone 8 वगर है यूज कर रहे हैं तो उनसे एक कदम आगे बढ़ते वे यह दूस्तों लेटेस्ट iPhone का model है iPhone SE, यह काफी ऐसे features और काफी performance को provide करते है जो काफी interesting position बना लेता है अपने आपकी दो iPhone के line-up में और मैं तो इसका मतलब अपने हाथ में यूज करके भी काफी अच्छा फील कर रहा हूँ इस फोन का है रहे से इतना अग्दम light weight सा काफी हलका सा लगता है के अलावा अगर आप से बात करूँ तो camera जो है वो definitely आप iPhone 8 जैसा नहीं बोल सकते दोस्तों यहाँ पे camera samples जो कर आप देख रहे हैं फिलाल screen पे वो काफी अच्छे से मेरे को improved लग रहे है और मैं बोलूँग की approximately almost iPhone 11 की टकर का है तुस्तों यहाँ पे इसका camera although आपको multiple cameras नहीं मिलते हैं wide angle shots हो करें के लिए लेकिन फिर भी जो camera quality है वो definitely कैर मुझे तो बहुत अच्छी रगी है rear और front दोनों ही cases में बाकी कैर आप बताईए कि आपके मन की क्या बात है इनी photos को देखते हुए नीचे comment क इसमें मतलब काफी सारे features Apple ने pack करके दरही कुशिश की है इस smartphone के साथ में तो यह है इसका red variant यह है यहाँ पे इसका black variant अब मेरे बास में तो खेर दो दो हैं और मैं use करूँगा नहीं तो कुछ तो special मैं लेके आउंगा आपके लिए फिलहाल तो खेर अभी इंडिया में availability इस इस फोन के इंडिया में कीमत को लेकर तो शुषवाती कीमत है वो है 42,500 रुपीज इसके 64 GB variant के लिए उसके बाद में 128 और 256 GB variants पे अविलेबल है इसी brand new iPhone SE के मुझे यह बार-बार जो red color है वो बहुत ज़्यदा पसंदार है आप बताईए कि आपको color कौन सा ज़्यदा बहत अदर लगा और आपका क्या है कहना इस phone के बारे में मैं खेर आपके लिए एक surprise लेके आने वाला हूँ बहुत ही जल्दी जैसी फोन इंडिया में available होने वाला होता है उसी के around इसी iPhone SE से जुड़ा हुआ उमीद है कि आपको वो भी बहुत ज़्यदा पसंद आएगा और इसक आपको जरूर अभी तक पसंद आया होगा दोस्तों बस फिलाव वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपको उन्यवाद मुझे उमीद है कि आपको वो पसंद आया होगा अगर आपका कोड़ सलों सुचाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा अगर आपने व आपर आप